सीबीएसई ने जब से क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जाम्स की डेट शीट जारी की है, तब से बच्चे बहुत खुश हैं। क्यों खुश है? क्योंकि इतने दिन पहले सीबीएसई ने डेट शीट जारी कर दी है, इससे वो अपना एक स्टडी, अच्छा सा स्टडी प्लान बना पाएंगे, जिसके अकॉर्डिंग वो स्टडी करेंगे, जिसके अकॉर्डिंग वो अपने रिवीजन करेंगे, जिसके अकॉर्डिंग वो अपनी प्रैक्टिस करेंगे वगैरह वगैरह, जिसके बेस पर वो अपने एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, राइट। लेकिन यहाँ पर कुछ बच्चों को थोड़ी सी टेंशन हो गई, थोड़ा सा उनको बुरा लगा है कि यार अभी इतने दिन पहले सीबीएसई को डेट शीट जारी नहीं करनी चाहिए थी, है ना। क्यों नहीं करनी चाहिए थी? क्योंकि जब हम स्कूल में जाएंगे तो स्कूल वालों का प्रेशर रहेगा, भाई पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले, अब तो पढ़ ले, कम से कम डेट शीट आ गई है, वरना फेल हो जाओगे। इधर जब घर आएंगे तो पेरेंट्स बोलेंगे भाई पढ़ ले, अब तो डेट शीट भी आ गई, अभी से पढ़ पढ़ोगे नहीं तो फेल हो जाओगे वगैरह वगैरह। अब यहां पर जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि यार अभी डेट शीट जारी नहीं करनी चाहिए थी, कुछ एक बच्चे, है ना, तो बच्चे सुनो, ओवरऑल आपको क्या करना है, आपको अपना बोर्ड एग्जाम देना है। तो अब बोर्ड एग्जाम देने के लिए आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी होगी, और अच्छी से प्रिपरेशन कब होगी? जब आप उसको अर्ली स्टार्ट करेंगे। तो ये तो अच्छी बात हुई ना कि सीबीएसई ने इतने दिन पहले आपको डेट शीट बता दी है कि कौन सा एग्जाम कब होने वाला है, ठीक है। लेकिन अब आपने डेट शीट तो देख लिया, अब इसके आगे क्या करना है वही सारी चीजें मैं आपको बताने वाली हूं कि डेट शीट आ गई है, अब आगे क्या करना है, तो वो आगे कैसे करोगे। जो बच्चे ये अभी सोच रहे थे कि डेट शीट आने के बाद ही हम पढ़ेंगे, या जो बच्चे अभी सोच रहे थे कि डेट शीट आने के बाद हम रिवीजन करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे वगैरह वगैरह, तो ये सभी के लिए कॉमन वीडियो होगी। तो इस वीडियो को देखने के लिए लास्ट तक इस पर बने रहिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने नियर डियर तक सभी तक शेयर कर दीजिएगा और साथ साथ में लाइक भी कीजिएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर बताने वाले हैं कि अब डेट शीट आ गई, अब क्या करना है। तो आपको यहां पर जो मैं बताने वाली हूं तो आपको वो वो सारे पॉइंट्स आपको फॉलो करने हैं जो आपके स्टडी प्लान के अंदर होने चाहिए और जो आप आगे डेट शीट के बाद आने के बाद आप करने वाले हैं। तो यहां पर मस्ट do these point में क्या क्या, सबसे पहले जो आएगा, paste your subject wise date sheet on your study table. आपको सबसे पहले काम करना है कि जो भी डेट शीट आई है उसमें आप आपका सब्जेक्ट कौन सा है, उसकी डेट आ, कौन सी है, तो ये सब लिख करके और अपने और वो कौन सा सब्जेक्ट है तो उसको सबको मेंशन करने के बाद आप उसको एक अपनी स्टडी टेबल पर आसपास में कहीं पर चिपका लीजिएगा, ठीक है। उससे क्या होगा, आते जाते जब आप उसको पेस्टेड उस पेपर को देखोगे तो उससे क्या होगा कि आपको ये पता चलता रहेगा कि यार एग्जाम पास आने वाले, अभी हमें पढ़ना है, ठीक है। और धीरे धीरे आपको मोटिवेशन भी मिलती रहेगी यार अब एग्जाम के लिए हमें पढ़ना ही पढ़ना होगा। तो ये तो अच्छी बात है। तो सबसे पहले क्या काम करना है, डेट और सब्जेक्ट वाइज अपने सिलेबस को जो है लिख करके अपनी स्टडी टेबल पर पेस्ट करना है। सेकंड जो मैं बताने वाली हूं वो है टाइम मैनेज, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने में। टाइम मैनेजमेंट का मतलब ये नहीं होता कि आ, मैंने जो टाइम टेबल बताया आप उसको फॉलो करो, आपके हिसाब से जो आपका टाइम सूट करता है ऐसा स्टडी टाइम टेबल बनाइए जो आपके हिसाब से होगा। लेकिन एक बात को हमेशा ध्यान रखना कि आपने जो स्टडी प्लान बनाया है वो स्किप नहीं होना चाहिए। चाहे दुनिया की इधर से इधर हो जाए तो आपको अपने स्टडी प्लान पर स्टे रहना है। मम्मी को बोल देना मम्मी मुझे धनिया टमाटर मत लेने मत भेजो, ठीक है। मम्मी को बोल देना मम्मी अभी मैं चाय नहीं बनाऊंगी, प्लीज मुझे पढ़ना है तो पढ़ने दीजिए, ठीक है, तो वगैरह वगैरह। तो आपको टाइम मैनेजमेंट पर बहुत बहुत ज्यादा ध्यान देना है।
जितना ज्यादा हो सकता है इस टाइम अपने टाइम को सेव करना है और उस सेविंग टाइम को ज्यादा ज्यादा अपनी स्टडी पर यूटिलाइज करना है। नेक्स्ट अब बात करेंगे स्टार्ट विद इजी चैप्टर। बहुत सारे आपने लोगों से सुना होगा कि हमेशा डिफिकल्ट चैप्टर से स्टार्ट करने चाहिए, लेकिन मेरा ये मानना है कि इजी चैप्टर से स्टार्ट करने चाहिए। क्यों मैं ये ऐसा कह रही हूँ? क्योंकि इजी चैप्टर से जब आप स्टार्ट करेंगे तो इससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। आप चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो आपके पास, उसके सबसे पहले इजी चैप्टर्स उठाइए, क्योंकि इजी इजी चैप्टर्स को पहले भी आपको इजी लगते थे, अब अब बस उसकी क्या करनी है, एक बार फटाफट फटाफट से रिवीजन करनी है। अब वो रिवीजन करने से आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि यार ये तो मैंने कर लिया है, अब मैं आगे करता हूं। तो वो कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए आपको सबसे पहले ये ईजी चैप्टर उठाने होंगे और धीरे धीरे जैसे ये जल्दी से खत्म हो जाएंगे फिर आप धीरे धीरे अपना लेवल थोड़ा सा इंक्रीज करोगे। तो उसके बाद जो सबसे ज्यादा डिफिकल्ट वाला टास्क होगा उसको क्या करना है, उसकी तरफ बढ़ना है, ठीक है। तो फिर स्टडी क्या करना है आपको, इजी चैप्टर से स्टार्ट करना है, फिर आप डिफिकल्ट की तरफ पढ़ेंगे, राइट। इसके अलावा utilise active learning techniques, note making. तो जब भी आप स्टडी कर रहे हो, चाहे वो कैसे भी कर रहे हो, तो स्टडी करते टाइम आपको क्या करना है, एक्टिव लर्निंग। एक्टिव लर्निंग का मतलब होता है कि आप पूरी तरीके से आप अपनी स्टडी के अंदर डूब जाएंगे। कहने का मतलब अगर आप ऑनलाइन टीचिंग कर रहे हैं, ठीक है, मतलब ऑनलाइन आप स्टडी कर रहे हैं या फिर आप ऑफलाइन कर रहे हैं, तो उस उस ड्यूरेशन में आपको क्या करना है, पूरी तरीके से बस अपने कंसेप्ट पर फोकस करना है और जैसे ही कंसेप्ट आप फोकस करोगे वो क्लियर हो जाएगा। धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और साथ साथ में आपको जो भी क्वेश्चन दिए जाते हैं तो आपकी ब्रेन स्टॉर्मिंग होगी कि किस तरीके से हम इस क्वेश्चन में कौन सी अप्रोच लगाकर इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो active learning active learning techniques का मतलब होता है उसमें नोट मेकिंग भी इंक्लूड होंगे। आप स्टडी कर रहे हो ऑनलाइन, ऑनलाइन से आप सारे के सारे वन शॉट देख रहे हो, राइट। वन शॉट देखने के बाद आप कहीं ना कहीं उस पर नोट कर रहे होगे, पॉज कर रहे हो, नोट बना रहे हो, पॉज कर रहे हो, नोट बनाओ। तो ये क्या हो जाएगी, ये एक्टिव लर्निंग टेक्निक्स होगी। कहने का मतलब आप चीजों को समझ भी रहे हैं, नोट डाउन भी कर रहे हैं, तो वो चीजें लॉन्ग टर्म तक रिटेन रहेगी। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम review and revise the concept regularly. आपने ये कभी नहीं करना है आज इसको जो है वो पढ़ लिया है चलो अब उसको छोड़ दो, इसको रिव्यू इसको रिव्यू करना है कि आपने थोड़ा सा एक दो उसमें जो है वो जैसे सैंपल पेपर्स हो गए, जैसे आपने कोई भी उस चैप्टर से, उसी चैप्टर से क्वेश्चंस बनाए, उस क्वेश्चन को थोड़ा सा आप जो है वो आंसर देने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से हमने इस टॉपिक को, पर्टिकुलर चैप्टर को समझा है। तो वो रिव्यू आपको कैसे करना है कि ये चैप्टर मैंने कितना समझा और कितना समझने की मुझे अभी नीड है। तो आपको रिव्यू और रिवाइज अपने कंसेप्ट पर क्या करना है, फोकस करना है, रेगुलर फोकस करना है। तो अगर आपने एक या दो दिन स्किप कर दिया, इसका मतलब आप और पीछे हो जाओगे। तो जो गाड़ी आपकी निकल चुकी है अब वो पीछे नहीं जानी चाहिए, अब वो आगे जानी चाहिए, राइट। तो पीछे तो रह जाओगे तो फिर और पीछे रह जाओगे। तो रिव्यू और रिवाइज और कंसेप्ट रेगुलरली। नेक्स्ट आता है हमारे पास रिवीजन एंड मॉक टेस्ट। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कि जब आपने सारे पहले इजी चैप्टर उठाए, फिर आपने क्या किया, आपने अपने डिफिकल्ट चैप्टर्स उठाए। जब ये पूरा सिलेबस आप स्टडी कर चुके होंगे, अच्छे से समझ चुके होंगे, तब आपको एक काम करना है, रिवीजन करनी है। रिवीजन करने के लिए आपको फिर से क्या करना होगा, जो भी आपने नोट मेकिंग करी है और जो भी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, बस आपको उन्हीं को ही रिवाइज करना है। टाइम कम लगा, जितना टाइम पहले लगा था उतना अब नहीं लगा, तो उसमें रिवीजन करनी और ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट लगाने। अगर मैं ये कहूं कि आपको कितने मॉक टेस्ट लगाने हैं, तो मेरे हिसाब से आपको पर सब्जेक्ट जो है, पर सब्जेक्ट की बात कर रही हूं, पर सब्जेक्ट जो है मॉक टेस्ट लगाने हैं आपको कितने, ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी मॉक टेस्ट लगाने। अब मैडम बोलोगे इतना इतना इतने मॉक टेस्ट लगाएंगे? जी हाँ बिल्कुल, पर सब्जेक्ट की बात करूं जिसमें सारे चैप्टर्स इंक्लूड हो जाएंगे, तो पर सब्जेक्ट आपको 20 मॉक टेस्ट लगाने ही लगाने हैं अगर आप एक अच्छी प्रिपरेशन करके जाना चाहते हो। और अगर अच्छी प्रिपरेशन करके जाना चाहते हो, मॉक टेस्ट 20 पाना चाहते हो, तो आप क्या कर सकते हो, अड्डा 24/7 की ऐप पर आप क्या कर सकते हैं, टेस्ट वगैरह सीरीज है, वहां पर जाकर के उसको परचेज कर सकते हैं। मैं अभी बता दूंगी आपको कहां से परचेज करना है। उसके बाद सबसे जो बड़ा ये आपका डिस्ट्रक्शन वाला जो पोर्शन है ना, कहने का मतलब आपका मोबाइल। अब बोलोगे कि मैडम हमें तो ऑनलाइन जो है वो स्टडी करनी है, फिर भी फिर हम मोबाइल नहीं लेंगे तो क्या करेंगे? कहने का मतलब ये कि जो भी आपके पढ़ाई के समय डिस्ट्रैक्शन होते हैं, आप पढ़ रहे हो, अपनी बुक में पढ़ रहे हो या फिर आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो, अपने फ़ोन से पढ़ रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, वाईटी से आ, मेरे वन शॉट्स देख रहे हो, है ना, तो इससे क्या होगा, अगर मान लो बीच में ही किसी का मैसेज आ जाता है, टन से घंटी बजती है, और वो टन से घंटी बजी, जैसे आपने उसको ओपन किया, लो भाई गई गई भैंस पानी में है। कहने का मतलब ये कि आप एक मैसेज को देखने के लिए फिर आप उसमें अंदर चले जाते हो और फिर बाकी बा, बाकी सारे मैसेजेस आते हैं, देन उसके में आप जो है बहुत तरीके से अच्छे तरीके से इंटरेस्ट लेने लगते हो, तो वो जो टाइम था आपका पढ़ने का वो धीरे धीरे निकलता जा रहा है, निकलता जा रहा है, निकलता जा रहा है। तो जैसे ही पढ़ने बैठो आप सभी को बोल दीजिए अपने घर में भी कि मुझे डिस्टर्ब ना करें, और यहाँ पर अपने हो सकता है अपने फ्रेंड्स को बोल दो कि भाई ये मेरा स्टडी टाइम है, आप मुझे इसमें डिस्टर्ब ना करें, ना आप किसी और को कीजिए ना कोई आपको करेगा, ठीक है। इस तरह से आप अपने अपने हर सब्जेक्ट पर, अपने हर टॉपिक पर एक फोकस बना पाओगे। तो डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करना जहां तक हो सके, और stay healthy and be positive. अपने दिमाग से ये नेगेटिविटी निकाल दीजिए, टाइम कम रह गया, अभी मैंने कुछ नहीं पढ़ा, मैं फेल हो जाऊंगा, मार्क्स कम आएंगे वगैरह वगैरह। तो जब तक आप खुद को अपने अपने आप को पॉजिटिव नहीं रखोगे, दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं है, कोई टीचर नहीं है या कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है जो आपको आगे पढ़ने के लिए मोटिवेट कर सके। तो पहले आपको खुद को मोटिवेट होना पड़ेगा, खुद को पहले पॉजिटिव होना पड़ेगा, तब जाकर आप सारी चीज़ों को पॉजिटिवली कर पाएंगे, राइट। और उसके बाद जो सबसे मेन चीज़ है वो है follow the Humanities Adda247 channel. क्यों मैं इसको कह रही हूँ, क्योंकि आपका ये टाइम सेविंग जो है Humanities Adda247 एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी सब्जेक्ट के वन शॉट मिल जाएंगे। तो अगर आप किसी भी चैप्टर को पढ़ने वाले हो ना, तो सबसे पहले आप यूट्यूब से Humanities Adda247 से क्या करना है, आपको सभी सब्जेक्ट के आपको वन शॉट्स देखने हैं। इससे आपको चैप्टर समझ में आ जाएगा कि कहां पर क्या चीजें बताई गई हैं, चैप्टर में धीरे धीरे इंटरेस्ट बढ़ने लगेगा। तो जब फिर आप उसको अपनी बुक से पढ़ेंगे वो चैप्टर और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, फिर जब आप उसको रिविजन करेंगे वो चैप्टर और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, फिर उसके प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे वो और अच्छे से। तो कहने का मतलब ये कि बेस, ये जो आपकी फाउंडेशन है Humanities Adda247, इसको जरूर जरूर से फॉलो करना है। इसको फॉलो करने के लिए आपको क्या करना है, इसको फॉलो करने के लिए आप यूट्यूब पर जाएंगे, यूट्यूब पर सर्च करेंगे, क्या यूट्यूब पर सर्च करेंगे आप Humanities Adda247 चैनल, ठीक है, क्या सर्च करेंगे आप? सर्च करेंगे Humanities Adda247। देखो यहाँ पर क्या करना है, ह्यूमैनिटीज यानी कि हर सब्जेक्ट के, हर सब्जेक्ट के Humanities Adda247 आपको यहाँ पर वन शॉट्स मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है, ठीक है। तो ये देखिए ये प्लेलिस्ट है आपकी पूरी, ठीक है। तो यहाँ पर हम प्लेलिस्ट में जाएंगे, जैसे हमने प्लेलिस्ट में गए तो यहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, पॉलिटिकल की हो, हिस्ट्री की हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमिक्स हो, सभी की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। जाकर के इसके वन शॉट्स देखिए और सारी की सारी चीज़ों को क्लियर करते हुए चलिए। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, अगर कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी कह रहे हैं कि मैम हमें अभी कुछ नहीं पढ़ा है तो अब इतने कम टाइम में कैसे तैयारी करें, तो उसके लिए आप हमारे पास एक और रास्ता है, वो क्या है, Humanities Adda247 पर आपको क्या करना है, पहले सबसे पहले अड्डा 24/7 की आपको डाउनलोड करना है, देन उसके बाद यहाँ पर स्कूल के 12 पर आना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर है क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम। ये हमारे प्रीमियम बैचेस हैं, बहुत ही लो कॉस्ट पर, बहुत ही कम प्राइस पर आपको ये बैचेस दिए जा रहे हैं। ये है संभव बैच। कम टाइम में ज़्यादा नॉलेज लेकर जाना चाहते हो, हमसे लाइव पढ़ना चाहते हो तो आप यहाँ पर आ सकते हैं, जिसमें लाइव के साथ साथ आपके रिक-, अ, वीडियो जो है वो रिकॉर्डेड वीडियो से मिलेगी, पीडीएफ और आपको मॉक टेस्ट, प्रैक्टिस क्वेश्चन सब, सब कुछ मिलेगा। तो आप इसको क्या कर सकते हो, आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो ये है संभव, ठीक है। तो यहाँ पर बाय नाउ पे क्लिक करना है। बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको Y489 coupon code use करना है। Y489 कूपन कोड को यूज करने के साथ ही आपको क्या करना है, ये जो बैच है आपका, ये आपका इतने का पड़ रहा है 2875। इसके अलावा एक और रास्ता बता रही हूँ, अगर आप इसको भी नहीं परचेज करना चाहते हैं कि मैम अभी हम सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम पर फोकस करेंगे, तो ये बोर्ड के लिए है। अगर आप CUET प्लस आप अपने बोर्ड एग्जाम दोनों को टारगेट कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, UG entrance, UG PG entrance exam पे क्लिक करना है, यूजी पे क्लिक करना है, आर्ट्स पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो वीडियो वाले सेक्शन पर जाना। ये है मंजिल प्रो। इस मंजिल प्रो के अंदर सारी वीडियोस हमने रिकॉर्ड कर दी है with question answer with detailed explanation, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर भी ये देखिए वन ट्रिपल नाइन है। कम टाइम में ज्यादा नॉलेज लेकर जाना चाहते हो तो ये आपके लिए बेस्ट है। विदाउट एनी डिस्ट्रक्शन, कोई किसी से बात नहीं कर रहा है, वन वे कम्युनिकेशन है, तो जल्दी से जाकर के इसको परचेज करेंगे और आज ही से अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर देंगे अगर आप बोर्ड एग्जाम में या फिर सीयूईटी में अच्छी परफॉर्म करना चाहते हैं। इसको बाय नाउ करने के लिए आपको क्या करना है, बाय नाउ करने के लिए आपको यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए कूपन कोड यूज करना है Y489, Y489। तो इसको अप्लाई किया, अप्लाई करते ही ये जो है आपका मंजिल प्रो, ये आपका पड़ रहा है 1917 का। इसके अलावा टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हो, ई बुक्स परचेज करना चाहते हो, व्हाटएवर जो भी आपको परचेज करना है, सारी की सारी चीजें आपको अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे। तो वहां से जाइए, परचेज कीजिए और हमारे साथ अपने बोर्ड एग्जाम प्लस सीयूईटी की तैयारी एकदम धमाकेदार तरीके से करेंगे। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा और मिलते हैं अपनी, अ, इंपॉर्टेंट सी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye to everyone and all the very best. Thank you.